जय श्री श्याम, जय बागेश्वर धाम। बालाजी महाराज की कृपा हम सब पर बनी रहे। यदि आपके घर में भी पितृदोष के कारण आपके कामों में रुकावटें आ रही हैं, बनते बनते काम रुक जाते हैं, आर्थिक तंगी बनी हुई है, या शादी में रुकावटें आ रही हैं, या रिश्ते तो बहुत आ रहे हैं पर रिश्ता पक्का नहीं हो पा रहा है, बार बार नौकरी का छूट जाना और परिवार में किसी ना किसी सदस्य का हमेशा बीमार पड़े रहना, तो ये सब पितृदोष के लक्षण हैं।
और
यदि आपके साथ भी इनमें से कोई घटना हो रही है या ये सब हो रहा है तो आपके घर में भी पितृदोष हो सकता है। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको पितृदोष के उपाय बताएंगे, जिनको करके आप भी इन सब समस्याओं से छुटकारा पाकर लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो पितृदोष के बारे में मार्कंडेय पुराण में पूरा विस्तार से बताया गया है कि जिस व्यक्ति के घर में पितृदोष होता है उनके पारिवारिक सदस्यों की उन्नति रुक जाती है, वो किसी भी कार्य में तरक्की नहीं कर पाते हैं। परिवार का कोई ना कोई सदस्य हमेशा बीमार बना रहता है, या फिर कोई शादी के लायक बच्चे हो रखे हैं तो उनका रिश्ता नहीं हो पाता या शादी नहीं हो पाती, और शादी हो भी जाए तो फिर संतान नहीं हो पाती। और इसके साथ ही पारिवारिक सदस्यों में हमेशा मनमुटाव बना रहता है, पति पत्नी में आपस में हर रोज झगड़े कलह क्लेश होता रहता है। वहीं अगर पितरों की कृपा प्राप्त हो जाए तो असंभव कार्य भी संभव हो जाता है। तो अभी आपने जाना पितृदोष कितनी बड़ी समस्या उत्पन्न कर सकते हैं। तो ऐसे में कुछ उपायों को करके पितृदोष को शांत करना बहुत जरूरी हो जाता है, जिनसे कि पितरों को शांति मिले और पितृ प्रसन्न होकर हमारे ऊपर कृपा दृष्टि बनाए रखें और हमारे जीवन में आ रही सभी प्रकार की बाधाएं दूर हो सकें। और इसीलिए पितृदोष का उपाय जल्द से जल्द कर लेना चाहिए। अभी बैसाख मास चल रहा है और बीस अप्रैल को अमावस्या के दिन सूर्य ग्रहण भी पड़ेगा, तो इस दिन आप पितरों के लिए कुछ दान पुण्य करेंगे तो आपको बहुत शुभ फलों की प्राप्ति होगी और पितृदोष में भी शांति मिलेगी। तो आइए जान लेते हैं कौन से हैं वो उपाय जिनको करके आप पितृदोष से मुक्ति पा सकते हैं। तो उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और नोटिफिकेशन ऑल का बटन दबा दें ताकि आपसे कोई वीडियो मिस ना हो। और यदि आपके जीवन में भी किसी प्रकार की कोई परेशानी समस्या बनी हुई है तो आप अपना नाम, अपनी डेट ऑफ बर्थ और अपनी समस्या कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। हम आपकी राशि के अनुसार उपाय बताने की अवश्य कोशिश करेंगे। तो चलिए जान लेते हैं पितृदोष के उपाय। हिंदू धर्म में पितृपक्ष को बहुत महत्वपूर्ण माना गया है और किसी व्यक्ति की अगर मृत्यु हो जाती है और मृत्यु के समय उसकी क्रिया सही ढंग से नहीं करते हैं तो भी उसकी आत्मा को शांति नहीं मिलती है। तो ऐसे में मरने वाले व्यक्ति की मरणोपरांत क्रिया सही विधि विधान से और सही ढंग से करनी चाहिए ताकि उसकी आत्मा को मुक्ति मिल सके।
और यदि भूलवश कोई त्रुटि रह भी जाए तो इसीलिए श्राद्ध पक्ष को बनाया गया है, जिससे कि मरने वाले के नाम पर गरीबों को खाना खिलाकर और कुछ दान पुण्य करके उसकी आत्मा को तृप्त करके उसको मुक्ति मिल सके। और कई बार जीवन में कुछ घटनाएं ऐसी भी हो जाती हैं जिनके कारण भी पितृदोष बन जाता है। तो कई लोग अपने माता पिता का अनादर भी करते हैं, उनको कुछ गलत भी बोलते हैं और मृत्यु के पश्चात भी अपने माता पिता का सही ढंग से तर्पण और पिंडदान नहीं करते। इसके कारण भी उनको पितृदोष का सामना करना पड़ता है। और कई बार जाने अनजाने में भी पितरों का अपमान हो जाता है। कई बार शादी विवाह में या कोई सगाई, कोई भी रस्म हो, शुभ कार्य करते समय तो पितरों के लिए अलग से भोग निकालना पड़ता है, जैसे उनके नाम के रुपये, कपड़े या खाना, और वो निकालना भूल जाएं तो भी पितृदोष लग जाता है। कई लोग किसी गरीब की हत्या कर देते हैं या पीपल का पेड़, नीम का पेड़ या बरगद का पेड़ काट देते हैं या कटवा देते हैं, तो इन सब से भी पितृदोष बन जाता है। ये सब भी पितृदोष का कारण बनते हैं। तो ऐसी गलतियां करने से व्यक्ति को बचना चाहिए। और जो व्यक्ति पितृदोष के कारण जीवन में हर समय मुसीबतों से घिरे रहते हैं और हर मोड़ पर उनको कष्टों का सामना करना पड़ रहा है, तो उनको ऐसे में प्रत्येक अमावस्या को, जो महीने में एक बार आती है हर महीने, तो उनको महीने में अमावस्या के दिन दस किलो गुड़, एक किलो घी और चालीस किलो गेहूं लेना है और ये सब चीज़ें गौशाला में दान करना है। गौशाला में दान करने से उनको पितृदोष से मुक्ति मिलेगी और कार्य क्षेत्र में आ रही रुकावटें, बाधाएं भी दूर हो जाएंगी, जिससे कि उनके हर कार्य सुगमतापूर्ण पूरे हो जाएंगे। और जिन व्यक्तियों के घर में पारिवारिक मनमुटाव और पति पत्नी के बीच क्लेश रहता है, तो उनको प्रतिदिन सुबह नहा धोकर स्वच्छ वस्त्र धारण करके एक पात्र में दूध और जल मिला लें और थोड़ा काले तिल लेकर इन सब को पीपल में अर्पित करें और शाम के समय में पीपल के नीचे एक सरसों के तेल का दिया जलाएं। ऐसा करने से पितृ प्रसन्न होते हैं और आपके ऊपर अपनी शुभ दृष्टि बनाए रखते हैं, जिससे कि पारिवारिक सदस्यों के बीच का मनमुटाव दूर होकर और पति पत्नी के बीच में भी प्रेम बढ़ता है। और एक उपाय और बता देते हैं, जिन लोगों के ऊपर पितृदोष बना हुआ है उनको शमशान घाट के बाहर एक त्रिवेणी का वृक्ष लगाने से भी पितरों को शांति प्राप्त होती है। और त्रिवेणी के पास अगर आप पानी का मटका भी रख दें तो ये और भी अच्छा हो जाता है। तो अब आप पूछेंगे कि त्रिवेणी किसे कहते हैं, तो त्रिवेणी में नीम, पीपल और एक बड़, तीनों वृक्ष एक साथ लगाए जाते हैं, तो इसे ही त्रिवेणी का पौधा कहा जाता है। लेकिन इसके साथ ये नहीं हो कि पौधा तो लगा दिया, चलो जी अब हमारा फर्ज पूरा, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको उस पौधे की देखभाल भी करनी है और उस पानी के मटके में पानी भी भरवाना है।
तभी आपके पितृ आपसे प्रसन्न होंगे। और इन उपायों के साथ साथ आपको श्रीमद् भागवत गीता का पाठ भी हर रोज करना है और उसके साथ आपके घर के बड़े बुजुर्ग माता पिता के हर रोज चरण स्पर्श भी करने चाहिए। उनके आशीर्वाद से भी पितृ प्रसन्न होते हैं। और इसके साथ ही साथ आपको अपना आचरण भी शुद्ध रखना है। और अभी गर्मी का मौसम आ रहा है तो इसमें आपको पक्षियों के लिए पानी और अनाज की व्यवस्था करनी चाहिए। तो इन सब चीज़ों से पितृ प्रसन्न होते हैं और आपकी कुंडली के ग्रह दोष भी शांत होते हैं। और जिस घर के पितृ प्रसन्न होते हैं वहाँ हर तरह की सुख समृद्धि ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। उनके किसी भी काम में कोई रुकावट नहीं आती। उनके घर में धन संपदा की कोई कमी नहीं होती। उनके पारिवारिक सदस्य हमेशा तरक्की के पथ पर आगे बढ़ते हैं। तो आपको अपने पितरों को हमेशा प्रसन्न रखना चाहिए, दान पुण्य अवश्य करना चाहिए। और इन उपायों को करते समय पितरों के प्रति मन में पूर्ण श्रद्धा भाव और पितरों के प्रति अपनी आस्था अवश्य रखनी चाहिए, तभी उपाय कारगर सिद्ध होते हैं। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। नोटिफिकेशन ऑल का बटन भी दबा दें, जिससे आपसे कोई वीडियो मिस ना हो। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।